दक्षिडी लिबनान से सटा इसराइल का उत्तरी इलाका हिजबुल्ला के आग उगलते हमलों से धधक रहा है गाजा के बाद उत्तरी इसराइल में ही सबसे जादा प्रीशवर हमले हो रहे हैं उत्री इस्रायल के कोने कोने में इस्रिता लडागे अपने जोरदार हवाई हमले कर रहे है। उत्तरी मोर्चे में जबरदस तबाही मची हुई है। वहीं हिजबुल्ला को कड़ी चुनौती देते हुए इस्राइली सेना लेबनान के दक्षुरी जोट पर बंबरसा रही है। इससे प्रतिशोत की आग में जल रहे हिजबुल्ला ने फिर से जोरदार हमला कर इलाके में संसेनी मचाई है। हिजबुल्ला ने उत्तर में एक इस्राइली सेन ने कमांड सेंटर पर कर्तिशा रॉकेटों की बहुचार कर इलाके में संनाट अपसार दिया। समू ने इसकी जानकारी देते हुए बताया कि इस्राइल को इससे बहुत बड़ा जटका लगा है। हिजबुल्ला ने बयान में कहा कि उसके लड़ाकों ने शनिवार सुबह माउंट नोरिया बेस पर गोलानी ब्रिगेट बुख्याले को रॉकेटों से निशाना बनाया। लड़ाकों की सीधे हमले में इस्राइली कमांड पोस्ट पूरी तरह से तबाह हो गया है। समू ने इसराइल पर की गई ये तीकी प्रतिक्रिया खास तौर्प से बिंट जिबेल जिले के फ्रॉन गाउं में हालिया इसराइली हमले के जवाब में की गई। इसके अलाबा हिजबुल्ला ने गाजा में समर्थन में फिलिस्तीनी और प्रतिरोधी गुटों के समर्थन में ये हमला किया। के जवाब में रक्षुडी सहर कफरा में एक हिजबुल्ला से नानी मारा गया है। पोस्ट को भी निशाना बनाया। एजबुल्ला के कामी केज ड्रोन की एक बड़ी सिरीज चलाते हुए उत्तरी इसराइल के हर एक कोने को दहलाया। समूह ने दावा किया कि अबिरेम इलाके में इसराइली सैनिकों के टुकडी को निशाना बनाया गया। इतना ही नहीं समूह ने फलक मिसाइलों से उत्तरी कबजे वाले फिलिस्तीन के किरिट शमोना बश्ती को निशाना बना कर तबाही मचाई। समूह ने दावा किया कि ये हमले दक्षिडी गावो और नागरिक इलाकों पर कबजे के हालिया हमलों का सीधा जवाब भी था। खासतोर से इसमें फारून शहर में चिकित्सा दल पर हालिया हमला शामिल था। इससे नागरिक सुरक्षत अधस्यों की शहादत हुई और अन निखायल हुई। हिजबुल्ला के खतरनाक हमलों से तरस्त इसराइली सेना ने बड़ा कदम उठाया है। किरिच शमोना में बसने वालों को गड़वाले इलाकों में रहने का निर्देश दिया गया है। दरसल हिजबुल्ला के भीशड हमलों के चलते बस्ती में बार बार अलर्ट साइरन बशते रहते हैं। इन अलर्ट के पास के ही मिसगाव, एम, अलमनारा और कफर गिलादी बस्तियों को भी बुरी तरब रभावित किया। इस बीश लेबनान के इसलामिक प्रतिरोध ने कबजे वाले फिलिस्तीन की सीमा पर लगे निगरानी उपकरणों को निशाना बनाने वाले फोटेज जारी किये। इसमें देखा जा सकता है कि इसरैली सेना की ओर से लगाए गए जासूसी कैमरों और सेंटर्स को एक जटके में तबाह किया गया। इसके अलावा समून लेबनान फिलिस्तीनी वार्डर पर अपने बिरानित बैरक को निशाना बनाने को भी दहलाने वाला फोटेज जारी किया है। अबाए झालावा थाँ को पर जा सकता है।